नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bartholomew ogbeche के बारे में। तो दोस्तों east Bengal FC management ने बातचीत शुरू किया है, ये बात आप सभी को बताई था, मैंने अपने वीडियो में बताया था। तो डिटेल्स में बताऊंगा कि आखिर कौन सा वो सोर्स है जिससे अभी कंफर्म पता चल रहा है कि east Bengal FC management काफ़ी ज़्यादा चांस है कि अपनी टीम में bartholomew ogbeche को साइन करवा ले। तो डिटेल्स में समझाऊंगा मैं आप सभी को। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बात करने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों मैंने कुछ दिनों पहले आप सभी को बताया था कि east Bengal FC management ने बातचीत शुरू किया है bartholomew ogbeche के साथ, और आप सभी को पता ही है लास्ट सीजन bartholomew ogbeche ने गोल्डन बूट का खिताब जीता और हैदराबाद एफसी को चैंपियन बनाने में काफ़ी अच्छा योगदान दिया। तो दोस्तों अभी फिलहाल अपडेट आ रहा है कि bartholomew ogbeche के साथ east Bengal FC management ने बातचीत शुरू कर दिया है। ऑलमोस्ट दो से तीन दिन तक बातचीत चल रहा है और bartholomew ogbeche भी कहीं ना कहीं इंटरेस्टेड है east bengal fc में साइन करने के लिए, क्योंकि हैदराबाद एफसी मैनेजमेंट ने bartholomew ogbeche को कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का ऑफर नहीं दिया है। तो दोस्तों अभी सबसे बड़ा सोर्स जो हम कह सकते हैं इंडियन फुटबॉल में marcus mergulhao, तो दोस्तों उन्होंने भी ट्वीट करके ये कंफर्म किया है कि हाँ east bengal fc management जो है बातचीत चला रही है bartholomew ogbeche के साथ और बातचीत काफ़ी आगे तक गया है। और दोस्तों इसी मंथ में यानी कि दोस्तों अप्रैल के लास्ट वीक तक हम सभी को कंफर्मेशन मिल जाएगा कि आखिर bartholomew ogbeche कौन से क्लब में साइन करेंगे। लेकिन फिलहाल का जो अपडेट है कि bartholomew ogbeche East Bengal FC में ही साइन करेंगे, क्योंकि दोस्तों marcus mergulhao जो इंडियन फुटबॉल का सबसे अच्छा और Strong Source है, उन्होंने भी ये बात को कंफर्म बताया है। तो दोस्तों ये पूरा निर्भर कर रहा है इन्वेस्टर्स के ऊपर। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है sporting rights East Bengal FC club के हाथों में मिल चुका है। तो तो दोस्तों east Bengal fc management जैसे ही अपना इन्वेस्टर को कंफर्म करेगी वैसे ही हम सभी को जैसे कि पता चल रहा है bartholomew ogbeche East Bengal FC में साइन करेंगे, क्योंकि दोस्तों इन्वेस्टर जब तक कंफर्म नहीं होगा तब तक कोई भी बड़ा साइनिंग्स नहीं कर पाएगी east bengal fc management. ये east bengal fc management और फैंस को भी पता है। तो दोस्तों सबसे पहले इन्वेस्टर कंफर्म करना पड़ेगा। तो marcus mergulhao के अनुसार इसी मंथ के अंदर अंदर जो है इन्वेस्टर कंफर्म हो सकता है और bartholomew ogbeche का साइन भी कंप्लीट हो सकता है। तो चलिए दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, और अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। और अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड डेली अपडेट आपको मेरे इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।